निहान का विश्वास इसे मुझे पापा के इतनी ज़रूरत तो नहीं है पर मुझे अपनी जान के लिए पापा चाहिए जानवी और आर्यमन की अनोखी कहानी नया सीरियन नया अंदास जी टीवी पर 29 अप्रिल से शुरू होने जा रहा है नया सीरियल जिसका नाम है मैं हूँ साथ तेरे जिसमें बन गई है करन वोहरा और उलका गुपता की जोड़ी बीती शाम हुई इस सीरियल की प्रेस कॉन्फरेंस जिसमें उलका गुपता करन वोहरा बाकी की कास्ट नजर आई आर्यमन और जानवी की कड़ी जोड़ता है जानवी का 5 साल का बेटा निहान जी हाँ उलका गुपता इस सीरियल में बनी है सिंगल मदर जिसका है 5 साल का बच्चा और उसकी जिन्दगी निहान के ही इर्दगेद खूमती है वो काम भी समभालती है सूपर वोमन भी बन जात है कि उसके पापा लोट कर जरूर आएंगे कहानी इन तीनों के ही इर्दगेद खूमे की तो भैसास बहु और बेटियां पहुँच गया है इस स्पेशल प्रेस कॉंफरेंस में लेकिन उससे पहले पहुचा है उलका के मेक अप रूम में जा आज उलका का होगा मेक ओवर क् उलका से जानवी के किर्दार में जो ढटलने वाली है तो चलिए सीधा चलते हैं उनके मेक अप रूम में जानने के लिए उनका ये मेक ओवर हम फाइनली पहुचे हैं ताजलान्ड एंड आज हमारे शो का पहला प्रेस कॉंफरेंस है और अभी आप मुझे देख रहे हैं आज उलका आई बहुत लोग रहे हैं मुझे रिमार्क्स दिया कि आ रते छोटे बाल वे दिस इस उलका और आप देखेंगे जानवी को बस कु तो भई मेक अप की शुरुवात हो चुकी है बेस फाउंडेशन आई शैडोज आई लाइनर से लेकर पूरा मेक अप हो रहा है उलका का वैसे मेक अप काफी सिंपल है क्योंकि उलका एक होटेल में रिसेप्शनिस्ट का जॉब जो करती है ऐसे में वो एक सिंपल देशी करल है जानवी तो आईए देखते हैं उनका मेक अप और कैसे वो जानवी बनती है हाई तो अब जैसा कि आप सबने देखा होगा बहुत पेशेंटली हमने बेस क्लियर किया पूरा पूरा जितने मेरे करेक्शन की जरुथी वो उन्होंने क्रेक्ट किया हमने एक फाउंडेशन का लियो किया और फिर हम आई आई आईशादो पर आप देख सकते हैं आईशादों में भी जादा नहीं है तिंग इस हाडली वान और टू शेड़ है ना जेपी दादा और सिंपल लाइनर थोड़ा समज लाइनर और लाश अब बस हमें थोड़ा सा कॉंटोर शायद करना है थोड़ा सा बलाश थोड़ा लिप्स्टेक यूजुली जब भी मैं सेट पे जाते हूं यह सभी कुछ बहुत फास्ट होता है बहुत फास्ट करना पड़ता है विकुस अस अक्टर्स वी डोंट हाव थे लिबर्टी के हमारा हम से सच धजे सबस्ट के माइव पर नहरे क्षू करते है कि हम 20-25 निट के अंथर रड़ी हो जाए है तो हय है बटलाप अगर दीदी मेरे साथ होती न तो यहांसे और मेरे पिच रहा होता है dumping मेकप भी हो रहा होता है मेरे लाश ग्लुँ लग रहा है तो वार होता है मेकप और हैर दीदी के बीच में कि कौन जादा टेरिटरी फेस और हैर पा सकता है और उस कश्म कश्म में ऐसे बीच में हो जाती हूं बट इस इस आर लाइफ और आई रहली इंजोई दा और फिर बस सेट तक पहुंचने की जल्दी होती है और नौट अंकी करने का बस इंतिजार रहता है अंकी करने की जल्दी होती है अंकी करने की जल्दी होती है हलो तो यहां हो गया है मेरा मेकप और है रेडी और बस कसर रह गई है कॉस्ट्यूम की और यह है वैसे तो जानवी को यह लगशुरी नहीं मिलती हम मैं पहनती तो हूँ अनारकली बड़ इतने ब्लिंगी ब्लिंगी तो नहीं बड़ हां आज प्रेस कॉंफरेंस है और आज हमारे शो का फर्स्ट प्रेजनेशन है आप सब देखेंगे तो यह और प्रटी लगना यह रहा मैं चेंज करके आती हूँ यह मेरी जूलरी है I think यह लड़की लड़की है ग्वालियर शेहर की इसका बहुत ही सिंपल सा फैशन है and I think oxidized silver jewelry कभी फैशन से बाहर नहीं जा सकता so yeah आप सब देख सकते हैं options हैं हमारे पास कुछ बहुत ही सुन्दर earrings के तो देखते हैं क्या match करेगा मुझ पे पता नहीं तो मैं आपको मिलती हूँ जानवी बनने के बाद यह रही जानवी की watch because वो एक hotel staff employer है reception पे, hospitality में time पे रहना जरूरी है यह रही जानवी की चूडियां because वो एक Indian girl है और I don't know चूडियां या कडे तो भई मेकप हो चुका है पूरा और उलका जानवी के किरदार में पूरी तरह से ठल चुकी है तो आईए करते हैं जानवी से खास मुलाकात और जानते हैं जानवी के किरदार के बारे में कुछ और बात है तो पूरी तरीके से अब जानवी बन चुकी है उलका और जानवी बन कर क्या feeling आ रही फरस्ट I think मुझे अब बहुत relaxed फील हो रहा है बहुत soft फील हो रहा है I am very excited for the press conference right now Janavie और उलका में डिफरेंस है कि Janavie जादा responsible है इतनी responsible है कि वो एक 5 साल के बच्चे को बालती है as a single mother and you can think about how a mother and a child's relationship is a mother makes a whole world I think that Janavie is the most important thing in her life if you watch the Serial, you can't get the opportunity to see her and I am very excited for the show to launch दो सभसे ज्यादा अपसे यही कोशन होने वाला है कि इतनी कम उम्र में मा का खिर्दार अपने अगसेप्ट किया है नगे इतनी कम अमर में मा का किर्दार अपने एक्सेप्ट किया है और परसे पांच साल के बच्चे की मा So when I have this opportunity came, I will not lie मेरे जहन में जुरूर वह बात आई थी कि पता नहीं इतने जल्दी मैं एक माँ का क्यारक्टर प्ली करूंगी फिर मैंने रियलाइस किया कि या तो यह तो बहुत ही शालो थिंकिंग है फिर मैंने सोचा अपने फेवरेट उन अक्टरस के बारे में entertainment मेरा फर्ज है और मुझे वो निभाना है and I'm very happy to associate with Sonali ma'am Amir sir और ZTV once again because ZTV feels like home वह यह कि जहासी की रानी से लेकर है कहे साथ फेरे से लेकर तो अब तक तो यह जो रिष्टा रहा है काफी गहरा है जी मतलब यार बच्पन से जे पैदा ही हुई और TV देखा है तो ZTV देखा है और actor की बेटी हूँ और acting करने का जब से कीडा लगा है तो मन था कि ZTV पर ही काम करना है It's so famous हमारे सभी बच्पन से लेकर आज तक हमने जो Indian society और कहानियों के बारे में जाना है वो तो ZTV जाना है Gen Z So yeah मुझे पहला ब्रेक मिला ZTV पर एक था शो कल साथ फेरे And as a dusky dark complexion girl मेरे वो बहुत इंस्पारिंग शो था जिसने मुझे confidence दिया And मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे साथ फेरे शो में ही auditions के जरिए Saloni के डॉटर का रोल प्ले करने का मौका मिलेगा And बस वहीं से मेरी As an actor, as a child actor journey शुरू हुई फिर वापस ZTV ने मुझे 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 दिया मतलब कुछ था किसमत में कि मैंने auditions दिये और फिर मुझे जहांसी के राणी शो में कास्ट किया गया And I am really grateful that the stardom I have seen and the love of the whole country ZTV मुझे मुझे ले जा पाया है And finally, back again after so many years And I am very happy feeling, I am very excited If someone says that I am with you, then who would you like and who would you like? I am with you, I am with you, I will always be with you Because acting is my first love, my first priority That is a constant And I am with you, I am with you Whether it is a serial or a film or an OTT Whether it is our Instagram Q now So yeah, I am always here So new members and new members are ready with Ulka And the audience has given all the love you before and all the members of the members And you will also get the love you before What do you want to say? I am nervous I am nervous And if you are with me, I promise you I will entertain you This story is very emotional, it is a very lovely journey And you will be with me I will be with you Because I am with you For me I am so lucky For me I am so lucky I am with you And once again we are back You are lucky Let's go Let's go For the press conference Bye-bye So,来 Знаешь Annika To be with you You are lucky To be with you To see So far Bury You are lucky To you I am being Rich Away We are mentre कहें टेस्ट जिसमें उसे पास करना है तभी वो अप्रूबल देगा जानवी से शादी करने का और एक एकर हो रहे हैं यहां पर टेस्ट पापा का दोनों का काम करते हैं इससे थोड़ी ठक जाती है इसे मुझे पापा के इतनी जरूरत तो नहीं है पर मुझे अपनी जान के पापा चाहिए प्रिंच चाहिए जो उनकी हेल्प करें को प्यार करें तो यह है मरे दोस्त आल्यमान अरे मैं बहुत स्ट्रॉंग हूं ये देख ये देख मेरे पाइसे तो आप अपने पीट पर बैटा कि मुझे 10 पुश्फ करवा हो बस इतनी सी बाग आजा कमाँ आजा तो करेगा हाँ अराम अलस्ते करियो हाँ वान तू तू त्री पॉर फाइज शीक्स सेवन एट नाइज तेन वाव हीटो मरा आगया तेस नुमर टू आप में जान के फ्रेंसे स्माइल कवा सकते हैं इस स्ट्रॉं का के बस बिल्कुल अभी देखा सकता हूं ये ले तूजे देखा तो ये जाना सनम कान की रख्षा तो हो गई पर जान की रख्षा तो कौन करेगा यार मैं मानता हूं पर थोड़ा सुर में नहीं था पर दिल से गाया है मैंने कुल फीलिंग के साथ है ठीक है अग्रे टेस में फिल मत होना आप तो अपने आपको राजकुमर कहते हो ना तो टेस्ट नंबर थिरी आप अपने आप मेरे जान के लिए रोमेंटिक हीरो बन चकते हो तो ठीक है कि अपने आप अपने आपको राजकुमर के साथ है कि अपने आपको राजकुमर के साथ है क्यात अपने आपको राजकुमर के स्सस्क्राश 對不對 क्याश के साथ है destruction पीस पास कर देना पास लेकिन मैं सोच के बताता हूँ भई निहान ही है वो कड़ी जो आरे मन और जानवी को एक साथ लाएगा लेकिन कई सारे कठीनाईयां भी आएगी क्योंकि यही तो है सीरिल के दुनिया वैसे सीरिल में आरे मन और निहान की बॉन्डिंग काफी स्ट्रॉंग है तो आएए आरे मन से मिलते हैं और करन वहरा से भी जानते हैं क्योंकि यह बॉन्डिंग कैसी है क्योंकि हाली में वो ड्रियल लाइफ में पापा जो बने है नई पारी नई किरदार के साथ करन है तयार और इस बार कितनी है तयारिया इस बार बहुत तयारिया है और एक नए पैकेज के साथ हम लोग आ रहे हैं शो को ना में मैं हूं साथ तेरे 29 से साढ़े साथ बजया आएगा और बहुत नई स्टोरी है बहुत फ्रेश स्टोरी है लोग कनेक कर पाएंगे आज की स्टोरी है वो टेपिकल, इस नॉट लाइक टेपिकल ड्रामा स्टोरी एक बच्चे की स्टोरी है बहुत खुबसूरती से अगर बोलूँगा, एक बच्चे की स्टोरी है, जहां हो एक बाप चाहता है, बट अपनी लेकर अपनी माँ के लिए जाधा चाहता है, एक लड़का है, हरेमन, उसकी जिंदिगी में भी बाप है, पर बाप उसको दुतकारते है, उसको भार बेदिया पढ़ने के लिए, और वो भी अपने बाप का प्यार, उसको अपने, he was longing for his father's love, तो उसको भी वो चाहिए, प्यार चाहिए, इसको भी बाप चाहिए, तो कहां वो connection बनता है, एक बाप के लिए, तो मैं बोलता बोलता न, emotional हो जाऊंगा, तो किस उसमें आते हैं, कैसे वो connection बैठता है, और कैसे आरे मन जानवी, जो उसकी मा प्ले कर रही है, वो, they fall in love भी तीछा था, but again, approval उसी को देना है बच्छे को, कि मेर अबाप बन पाएगा, नहीं बन पाएगा, तो उसके हर टेस्ट है, वो टेस्ट बोलेगा, तो मुझे पास होना उसमें जरूरी है, तब पादरहुट जो है, यहां फिऒ आपको प्ले करना के लिए भी कहेंगे, रूल भी ऐसफे हैं वो आहँ मिला है, तो क्या कुछ था नहीं तू पादर्ध ब खादरहुट से? मैंने जैसे बताया, बाप का प्यार है, उसको चाहिए, मेरी भी जिन्दिगे में कुछ ऐसे इंसिदेंज रहे होंगा, I felt connected, तो बहुत मज़ा आया और अंदर से एक लॉंगिंग था कि नहीं आ रही है, करना है, शो करना है, कौन सी ट्रेनिंग काम आ रही है, जो है पादरोड की यहाँ पर भी है, यह बचच भी बड़ा है, यह बच्चा भी बड़ा है, वहाँ तो नपए ट्रेwnिग सुसु ट्रेशन लोगाहिए, मतलो faut भी हैं कि अजर लोगा ट्रोड की जो है, कि वच्रस ठीट हैं, तो कुछ भी बोल दें, भाला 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 मैं भी कर देता हूं तो यहां भी ऐसा है, I just be, you know, like him only वो जैसा कर रहा है, क्या कर रहा है, वो कर रहा है तो वो एक connection बिल्ड़प होता है क्या कुछ करना पड़ रहा है, मतलब कि कितना एक यहां पर उलका भी है और निहान भी है, तो chemistry जो है, वो दोनों के साथ अलग आपको रखनी है मतलब बेसिकली, तो बच्चे के साथ आप बच्चे बन जाते हो उनके साथ आप उनके फिट हो जाए, suitable बन जाए, या eligible बन जाए, पूरे तो कितनी वराइटी बुलना चाहिए या वरस्टालिटी मिल रही है इस कारेक्टर को बहुत बहुत यह एक अक्टर के देखिए, एक टेस्ट होता है, अज एक मज़ा आता है, मुझे ऐसा लगता है क्योंकि टेलिविजिन में, what I feel, खासकर, as for male actors, बहुत कम रोल जैसे होते हैं, मैं दावे के साथ किया सकता हूँ, it's a female oriented version, नारी शक्ती, जिसको बल सकते हैं, so male actors को बहुत कम अपने आपको पूरूफ करने का, या अपने आप कहीं पे, अपने craft को दिखाने का मोका मिल पात का, be it Z का मेरा पेला show ही क्यों ना हो, star का हो, तो इसके अंदर भी मुझे इतनी layering मिली है, characters, अपने character के साथ, मेरे father के साथ अलग है, family के साथ, बच्ची के साथ, जानवी के साथ में, so बहुत कुछे करने के लिए, या, या, क्या कुछ बोलना चाहेंगे, अपनी सेनी के, ये सिम मतलब अपने audience है, अपनी आज तक की G&T की audience है, यही बोलना चाहूंगा कि, आज तक आप लोगों ने इतना प्यार दी, इतना support दिया है मुझे मेरे shows को, so सेम इसको भी उतना प्यार दीजे, और I believed in it, तभी मैं ये show कर इस दिखड़ी की कहानी देखने के लिए, क्योंकि इसमें है drama, entertainment, emotions और बहुत कुछ, जो ZTV पर शुरू होगा 29 अपरेल से, मुबै से नुपुर माउची के साथ, Bureau Report चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अगर आप यही वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें, और अब तो हम आ गये हैं आपके WhatsApp पर भी, ताकि आपके WhatsApp पर भी 24-7 entertainment, और हाँ, आप हमें G&T के साथ साथ देख सकते हैं, आ झानल को सब्सक्राइब ज़रू करें साथ